हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अड़हुल का प्लांट, जिसे हम लोग गुल्हड़ भी बोलते हैं, इसमें भर भर कल के कलियाँ नहीं आ रही है और इसमें जिस तरह से कलियाँ आना चाहिए उस तरह से बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो आपको क्या करना होगा, कौन सा चीज़ों का इस्तेमाल करना होगा जिससे हमारा प्लांट्स कम से कम भर भर का फूल आए और गमले भर का आए। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए इस तरह से गुलाब का प्लांट्स लगाई हूँ और इस प्लांट्स में भर भर की कलियाँ भी आ रही है। इस तरह से हमारा फ्लावरिंग भी आ रही है, हो रही है। यहाँ पर देखिए हमारे गुलाब का जो प्लांट्स है इसमें कितनी सारी कलियाँ बनी हुई है और इसमें फ्लावर भी गुच्छे की गुच्छी आई हुई है और अधिक मात्रा में हमारा फ्लावर खिल चुकी है। दोस्तों इसी तरह से हमें प्लांट्स पर फूल लेने के लिए कौन कौन सा ट्रिक अपनाना होगा, कौन सा विटामिन्स का प्रयोग करना होगा जिससे जिससे हमारा प्लांट्स अच्छी तरह से फ्लावर दे पाए और इनमें भर भर गमले फूल खिले। क्योंकि और भी मैंने यहाँ पर भी कुछ इस तरह से सनफ्लावर की बीज लगाई हूँ जिससे अभी यहाँ पर उगी नहीं है और भी उग जाएगी। तो हम आपको दिखाते हैं कि कौन सा ट्रिक अपनाना होगा, किस चीज़ों का इस्तेमाल करना होगा। दोस्तों आप सभी जानते हो कि हर मौसम में फल मिलने वाला सीज़न होती है। जैसे कि अभी के मौसम में क्या है कि हमारे संतरे का सीज़न है और इसमें केले का भी सीज़न है। तो संतरे का सीज़न में आप संतरे के छिलके को वेस्ट समझकर फेंक देते हो, जैसे कचरा जिसे हम लोग खाते हैं, इनके छिलके को उतार कर उसे फेंक देती हैं। लेकिन ऐसा गलती बिल्कुल भी आप ना करें, क्योंकि इसको अगर आप एक बार पौधे पर इस्तेमाल करते हो तो इस ये पौधे पर जाकर आपका रिजल्ट इतना अच्छा और इतना बढ़िया तरह से दिखाएगी कि मैं आपको बता नहीं पाऊँगी कि इनका इस्तेमाल अगर एक बार करोगे दोस्तों तो आप बार-बार ही इन चीज़ों का इस्तेमाल करते रहोगे। तो आपको करना क्या है, इनको किस तरह से डालना है, आपको ये नहीं कि इस तरह से आपको डायरेक्टली डाल देना है, इसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर डालना है, तभी आपका प्लांट्स के पत्तियाँ इस तरह से एकदम हरे और चिकने और सुंदर शाइनिंग वाले पत्ते आएंगे। क्योंकि दोस्तों जब हम लोग अपने शरीर पर किसी भी टैबलेट या विटामिन्स का यूज करते हैं तो हमें शरीर का दर्द होती है या किसी तरह का वो आपको क्षण में दूर हो जाती है। उसी तरह से हमारे प्लांट्स को भी विटामिन्स का ज़रूरत होता है, कैल्शियम की आवश्यकता होती है। तो आपका कलियां इस तरह से बनना स्टार्ट होगी, क्योंकि यहाँ पर हमारा कलियां इस तरह से बनी हुई है, कुछ यहाँ पर भी हमारी बनी है। तो इन कलियों को और भी अधिक लेने के लिए आपको ट्रिक अपनाना होगा। तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि इनकी जड़ में क्या होती है कि कभी-कभी सूखे हुए पत्ते भी डिस्टर्ब करती है और कभी-कभी इन पत्तियों भी फायदे करती है। और आपका जब प्लांट्स में इस तरह से इनकी कलियां टूटकर झड़ती है तो हमें अच्छा नहीं लगती है कि कलियाँ कितना अच्छी तरह से बनती है और ये झड़कर हमारा नीचे की ओर गिर जाती है और ये फिर फूल नहीं खिल पाती है। तो आपको भी इसको रोकने के लिए विटामिन्स की आवश्यकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर दिखा रहे हैं आपको कि ये इनके जो खर पतवार होती है छोटे छोटे पौधे में जो घास ये सब निकल जाती है तो उसको सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरह से सफाया कर देना है, ताकि ये प्लांट्स पर अच्छी तरह वर्क दिला पाए और इनका रिस्पॉन्स भी आपको मिले। तो देखिए, अब हम आपको दिखाते हैं फर्टिलाइज़र बनाना। तो देखिए, हम यहाँ पर एक लीटर पानी ले लिए हैं और इस तरह से हम, इस तरह से हम संतरे के छिलके, जैसे दो चार पाँच संतरे के छिलके को इकट्ठा कर ली और इस तरह से यहाँ पर डाल ले और इसको डाल के इसको डालकर आप कम से कम दो तीन दिन के लिए आप इसको ढककर रख दें। और आपको रखना कहाँ है वो भी आप जान लें, क्योंकि इसको आप जब भी रखें तो छाए स्थान पर ही रखें। इससे आपका प्लांट्स का जो छाए स्थान का छाया स्थान पर रखने से आपका जो लिक्विड इससे बनकर तैयार होगी दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन ये खाद के रूप में तैयार होगी। क्योंकि हम लोग किसी भी खाद को सड़ाते हैं या गलाते हैं तो वो पौधे पर जाकर अपना काम ही करती है। तो आपको इसी तरह से आपको रख देना है ढककर और इसके पानी जो कलर चेंज हो जाएगी उसको यूज करना है। ये नहीं कि अभी इसको डायरेक्टली यूज कर दे, इसको दो तीन दिन तक फर्मेंटेशन की क्रिया को पूरा होने दे, होने के बाद ही आप इस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मैंने आपको दिखाती हूँ, मैं पहले से बनाकर यहाँ पर रखी हूँ, वो मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ, क्योंकि आप देखोगे तो उनका कलर ही बहुत ही अच्छे और बढ़िया हो चुके हैं। तो इस तरह से हम आपको हटा दिए हैं। अब ये हमारा देखिए कि कैसे मैंने यहाँ पर बनाकर बताई हूँ और ये हमारा पहले से बनी हुई है। तो इसको इस तरह से आपको कर देना है, क्योंकि ये जितने ही मिक्स होंगी उतना ही इनका फर्टिलाइज़र निकलेगी। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने इस तरह का फर्टिलाइज़र जो निकाली हूँ, जो आप देख सकते हो कि इनका कलर किस तरह से चेंज हुई है। और अब हम डालने के बारे में आपको बताती हूँ, तभी आपका प्लांट्स हेल्दी और स्वच्छ। तो दोस्तों, हम यहाँ पर इस तरह से लिक्विड को तैयार कर लिया है। अब इनको आपको यूज करना है। तो यूज करने का तरीका मैं बताती हूँ। सबसे पहले आप मिट्टी को, जब भी हम किसी खाद या किसी फर्टिलाइज़र को यूज करते हैं तो हम पहले मिट्टी को गुड़ाई कर लेते हैं। मिट्टी को गुड़ाई करना बहुत ही ज़रूरी है, मिट्टी को उर्वरक शक्ति दिलाना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपका प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रो करेगी और वो भर भर गमले आपको उनसे फूल ले पाओगे। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर इस तरह से अभी बारिश हो चुकी है, इसलिए हमारा मिट्टी बिल्कुल भी गीली है। तो मैंने पानी नहीं मिक्स की हूँ, क्योंकि पानी मिक्स करने से क्या होगा, हमारा मिट्टी में कादो बन जाएगी और इससे हमारा प्लांट्स खराब होने की संभावना रहेगी। इसीलिए हम इस पर अभी लिक्विड को कंप्लीट एक एक कटोरी मैंने डाल दे रही हूँ, जैसे कि हमारा इस तरह से मैंने डाल दी हूँ। इस लिक्विड को डालते ही आपका प्लांट्स बहुत ही हेल्दी और स्वच्छ इस पर दिखेगी और इसमें आप फ्लावर डाल भी खिला भी सकते हो और इससे बहुत ही सुंदर फूल भी इस तरह से कलियाँ बनना स्टार्ट होगी, क्योंकि हमारा यहाँ पर भी कलियाँ हैं। देखिए यहाँ पर भी कलियाँ हैं और छोटी छोटी इस तरह से हमारे यहाँ पर कलियाँ आ रही है। तो तो आपको इस तरह से कलियाँ और भी लेने के लिए हमने आपको जो नुस्खा बताई हूँ वो आप आजमा कर देखिए और इन पर इन पर डाल कर देखिए, इन पौधे पर यूज कर कर देखिए कि आपका पौधा कितना सुंदर और अच्छा रिस्पॉन्स दिलाएगी। फिर दोस्तों हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर जो मैंने लिक्विड को यूज किया है और भी इस तरह का लिक्विड अगर बची हुई है तो आप पौधे पर इस इसको छिड़काव के काम में भी यूज ले सकते हो, क्योंकि अगर पत्तियाँ पर इस तरह से पीली पड़ रहे हैं, झड़ रही है, इन पर वाइट फंगिसाइड का अटैक आ रही है, तो इन पर भी आप इनको छिड़काव कर सकते हो, क्योंकि छिड़काव भी करना बहुत ही ज़रूरी होती है। तो इन पर जैसे कि मैंने यहाँ पर ले ली हूँ एक कटोरी पानी। अब इस एक कटोरी पानी में आपको करना क्या है, इस तरह से पानी मैं ले ली हूँ, इसमें एक कटोरी मिला ले और मिलाने के बाद आप स्प्रे वाले पंप पर भर ले और भर कर इस पर स्प्रे करें। इससे आपका फूल बहुत ही बड़े साइज में और अच्छे आएंगे। तो दोस्तों हमारा जानकारी वीडियो आपको कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो आप मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों धन्यवाद।